अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक के करम से मैं और मेरी फैमिली भी बिल्कुल ठीक थी। और अभी बस मैं सेटिंग कर रही थी, जो जो सामान मेरा एक्स्ट्रा था वो सारा पैक कर रही थी, क्योंकि घर तो नहीं मिला मिला चलो ये ऐसा ऐसा समेट के रख देती हूँ, वो चेंज तो करना ही है घर। तो ये जो मेरी एक्स्ट्रा चूड़ी थी मैंने सारी अलग कर दी थी और जो मेरी पहनने वाली चूड़ियाँ थी ना वो मैंने अलग कर दी थी। SAUDIA में वैसे भी इतनी चूड़ियाँ मैं पहनती नहीं हूँ, बहुत कम होता है कि बस मैं पहन लेती हूँ और सेटिंग करते करते कौन मेरी तरह करता है कि अपनी चूड़ियाँ निकाल के पहन लेता है हाथ में। तो एज इट इज़ सेम मैंने ऐसा किया था कि मैंने थोड़ी चूड़ियाँ निकाल के पहन ली थी। बस यहाँ पर मैंने चूड़ी अपनी अलग कर ली थी, जो मुझे पहननी थी वो मैंने बांध के अच्छी तरह से रख ली थी। और ये देखिए मेरे पास आई शेडो थी, छोटी छोटी जो किट्स होती हैं, शिमर, ग्लिटर, ये सब थे। और ये लिप टिन है और ये बहुत ही ज़बरदस्त कलर है, एक थोड़ा रेडिश पे और एक थोड़ा पिंक पे, बहुत ही अच्छा है ये लिप टिन। तो एक बॉक्स में ना मैंने सारे अपने शिमर, ग्लिटर और आईलाइनर, ग्लिटर वाले वो सारे एक बॉक्स में रख लिए थे। तो फिर मैंने कहा नहीं यार इसको अलग अलग कर देती हूँ ताकि मुझे इजी हो ना कभी यूज़ करना हो। तो वैसे तो मैं इतना makeup यूज़ करती नहीं, बस मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है कि मैं अपने पास बहुत सारा जमा कर लूँ। अच्छा जी, ये सिर्फ सारा SAUDIA ARABIA का नहीं है, कुछ SAUDIA ARABIA का है, कुछ मैंने दुबई से लेके आई थी और कुछ मैंने पाकिस्तान से लिया। तो ये मिक्स makeup है, ये ज़रूरी नहीं कि सारा SAUDIA ARABIA का है, नहीं जी, ये सारा मिक्स है। तो यहाँ पर बस मैंने इतना सारा मैं अपना makeup इकट्ठा कर लिया ना, बहुत ज़्यादा, और मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है। आप लोग मुझे बताइएगा मेरी तरह किस किस को शौक़ है मतलब makeup बहुत सारा जमा करने का। तो बस यहाँ पर, और ये शिमर ग्लिटर मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, ये भी बहुत अच्छा है। अच्छा जी, अब मैं एक बॉक्स में सारा मतलब ना अपनी लिपस्टिक भर लूँगी, क्योंकि मेरे पास इतनी सारी लिपस्टिक हैं, इतनी सारी आउटलाइन है और इतनी सारी है मेरे पास। और मैं कुछ ही कलर हैं जो इनमें से ज़्यादा शौक़ से लगाती हूँ। एक डार्क पिंक है, एक बेबी पिंक है और एक जो बिल्कुल ये वाला आतिशी पिंक होता है ना, ये वाला मैं लगा लेती हूँ कभी कभी। पर मैं ज़्यादातर इतनी सारे, मैं क्योंकि मेरे पास लाइट डार्क सारे कलर हैं तो मैं इतने ज़्यादा नहीं लगाती, जो जो मुझे पसंद है वही लगाती हूँ। और ये जो हुदा का आप लोगों को लिप ग्लॉस दिख रहा है, ये मेरी नंद ने मुझे दिया था जब मैं SAUDIA ARABIA आ रही थी फ़र्स्ट टाइम। तो मैंने अभी तक आज तक संभाल के रखा है, हालांकि मुझे कलर पसंद नहीं है, फिर भी मैंने इतनी मतलब संभाल के रख लिया है क्योंकि उन्होंने इतनी प्यार से दिया था। तो मैं कोई भी गिफ्ट हो, कोई भी मुझे देता है तो मैं इतनी आसानी से ज़ाया नहीं करती, मैं बहुत ज़्यादा संभाल के रखती हूँ। और बहुत ज़्यादा मैं इन चीज़ों का ख्याल रखती हूँ कि कोई देता है तो प्यार से देता है, तो उनकी चीज़ें इस तरह वेस्ट नहीं करनी चाहिए, ना ही फेंकनी चाहिए उनकी, मतलब मैं संभाल के रखती हूँ। अच्छा जी, और ना मेरी शादी जब हुई थी, मेरी मतलब हम लोग जब SAUDIA में ही थे, मैं शादी से पहले भी SAUDIA में ही रहती थी, तो मेरी अम्मी के साथ मैं मार्केट जाती थी ना, मैं जाओ जो अम्मी को बोलती थी अम्मी मुझे ये दिलवा दो वो दिलवा, अम्मी गुस्सा करती थी पर बाद में बोलती अच्छा जाओ ले लो। तो जो मेरी पॉकेट मनी होती थी वो जमा करके मैं makeup ही लेती थी ज़्यादातर। बस makeup की मेरे को बहुत ज़्यादा शौक़ था ना, मैं makeup पे ही मरती थी। सबसे पहले कहती थी नहीं मुझे makeup लेना, बाकी सब चीज़ें छोड़ दो। और अबाय और एक makeup मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ज़्यादा। और मैं हाथ के हाथ ना वाइप से साफ़ कर करके रख रही हूँ ताकि मेरा makeup बिल्कुल क्लीन रहे। और बस यहाँ पर इसमें अब मैं सारी आउटलाइन डाल दूँगी। अच्छा जी, मैं आपको ये बता रही थी कि मेरी जब शादी हुई थी ना, मेरे पास इतना मेकअप मैंने लेके गई थी। मेरे बड़े वाले जो सूटकेस होते हैं ना, एक वो भरा था और एक जो छोटा हैंड कैरी होता है ना, वो फुल भरा हुआ था मेकअप से। और मुझे मेकअप इतना कोई पसंद है ना, बहुत ज़्यादा। और क्या फ़ायदा इतना सारा मेकअप मैंने मतलब शादी के टाइम लिया था, वो सारा पाकिस्तान में है, सारा वो हैंड कैरी और सूटकेस ही अपने आप को मेकअप कर रहे हैं, वो सारा वहीं रखा हुआ है। उसमें मैंने उसमें से थोड़ा सा ही मेकअप निकाला था और बाकी सारा मेकअप मेरा वहीं पड़ा हुआ है। मैं कभी पाकिस्तान अब जाऊँगी ना इंशाल्लाह तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, क्योंकि मैं पाकिस्तान जाती हूँ मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं अपना सारा सामान खोलूँ करूँ, क्योंकि मैं यही करती हूँ कि बस थोड़े दिन आई हूँ तो भाई फुल इंजॉय करूँ, मैं अपनी फैमिली को थोड़ा टाइम दूँ, ये वो। इस वजह से बस कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि मैं वो खोलूँ। अब इंशाल्लाह जब भी जाऊँगी ना तो मेरे भाई की जब शादी होगी, अल्लाह ताला चाहेगा तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह तो मैं जब भी अब जाऊँगी ना फिर ही मैं अपना मेकअप वगैरह आप लोगों के साथ दिखाऊँगी। तो यहाँ पर बस मैंने सारी आउटलाइन और लिपस्टिक सारी मैंने एक बॉक्स में डाल दी थी। और ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये आईब्रो कलर है, ये भी बहुत अच्छा है, ये मैंने SAUDIA से ही लिया था, तो ये आईब्रो कलर करने के लिए बेस्ट है। तो ये सारा देखें मैंने इकट्ठा मेकअप कर लिया। और ये ब्रश एक्स्ट्रा हैं जो मैंने अलग से लिए हुए हैं और इसमें सारी मैंने आई शेड किट रखे हुए हैं, बड़े बड़े पैलेट जो होते हैं वो, और ये फाउंडेशन रखे हुए हैं, कंसीलर रखा हुआ है, स्टिक रखी हुई है, और फेस पाउडर, प्राइमर और ग्लिटर शिमर वाली आई शेड, ये सारी मतलब किट्स जो है, किट पैलेट जो होती है वो मैंने अलग रखे हुए हैं और इन सब चीज़ों को मैंने अलग रखा हुआ है। और ब्रश फिर मैंने इसी में डाल दिए थे सारे। और इस तरह मैंने नेल पेंट का एक अलग वो बनाया हुआ है पोर्शन, और हर चीज़ का मैंने अलग अलग सेपरेट रखा हुआ है ना। इतना मेकअप है, मैं सोचती हूँ कभी कभार मैं सेल करने बैठूंगी ना तो सारा मेकअप मेरा बिक जाएगा, पर सब बोलेंगे कितना ख़राब मेकअप है। <laughs> मैं मजाक कर रही हूँ बहरहाल। और एक में मैंने अपनी सारी ज्वेलरी रखी हुई और नेल्स, नेल्स का भी मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है। देखिए मैंने कितने सारे जमा किए हुए हैं, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मैं तभी लगाती हूँ तो मैं पाकिस्तान जब जाती करती हूँ, घर में तो अपने नहीं लगाती <laughs> क्योंकि काम करने होते हैं, फिर नमाज़ पढ़नी होती है इस वजह से। और एक कार्टन में ना मैंने अपने सारे फेस वॉश, फेशियल और ब्लीच, मैनी पेडी का सामान और क्लींजिंग वगैरह सब रखे हुए हैं। यहाँ पर मैंने मास्क वगैरह सब इसके अंदर मैं रख देती हूँ ना, एक बॉक्स मैंने अलग ही बनाया हुआ है। तो ये देखिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, अस्मा डोल का। आ, मुझे गोल्डन पॉलिश इतनी कोई पसंद आई ना, बहुत ज़्यादा अच्छी, मुझे उसका रिज़ल्ट अच्छा लगता है। अच्छा जी, अब यहाँ पर मैंने सारा अपना खाली करने लग गई थी, तो इतने में मेरे हस्बैंड आ गए थे, कहने लगे सुबह से काम में लगे हो, चलो अलबेग खा लो पहले। तो मैंने अच्छा ठीक है, पहले मैं बेडशीट चेंज कर देती हूँ उसके बाद खाती हूँ। तो मैंने बेडशीट चेंज की, फिर मैंने अलबेक हम लोगों ने खाया। और उसके बाद ना मैंने सहन में से पर्दे वगैरह सारे उतार दिए थे और मैंने हाथ के हाथ ही ना मशीन लगा ली थी। मैंने कहा भाई हाथ के हाथ ही मशीन लगा लेती हूँ ताकि एक तरफ कपड़े भी धुल जाएंगे और मेरे सारे काम भी ख़त्म हो जाएंगे। तो मैंने अपने हस्बैंड को बोल दिया था ना कि भाई वो सारे पर्दे उतार दें ताकि मैं वॉश कर करके ही लगाऊंगी, वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वो एकदम गंदे गंदे मेरे को अच्छे नहीं लगते, इसलिए मैं साफ़ करके ही लगाती हूँ। और यहाँ मेरी बेटी डंडे से खेल रही थी, मेरे हस्बैंड उसको मजाक करेंगे, मैं थोड़ा आओ मारता हूँ। और मैंने ना कवर उतार लिया था, तो मैंने बोला, यार इसको भी धो ही लेती हूँ जो मैंने मशीन लगाई है तो। मैंने अल्लाह का नाम लेके एक तो उतार दिया, ये दोबारा लगाऊँगी कैसे, ये समझ से बाहर है। और मैंने अपना ड्रेसिंग टेबल भी बिल्कुल खाली कर दिया था और करते करते मुझे इतना ज़्यादा टाइम हो गया था क्योंकि उसके बाद मुझे रात का खाना भी बनाना था। तो मैंने सिंपल ही क्या बनाया था, दाल चावल बना लिए थे क्योंकि कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इतना सारा काम था और ये काम क्लिप में तो आप लोगों को लगता है कि भाई पाँच दस मिनट के काम है, जल्दी से हो गए होंगे, पर बहुत ज़्यादा पूरा दिन लग जाता है। जो मतलब घर संभालती हूँ उनको तो पता होगा कि घर के काम कभी ख़त्म नहीं होते, बहुत ज़्यादा काम हो जाते हैं और आसान नहीं होता एकदम से घर खाली करना और फिर वहाँ जाके दोबारा से सजाना करना। तो बस भाई यहाँ पर हम लोग खाना खा रहे थे और मेरे भाई भी आ गए थे उसी टाइम ना, तो अपनी शॉप बंद करके। तो अच्छा मेरे हस्बैंड ना कंपनी में जॉब करते हो, मेरे भाई लोगों की यहाँ पर ख़ुद की शॉप है। और यहाँ पर बस मैंने दाल चावल बना लेती हूँ और इसके साथ पापड़ मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, तो मैं इसके साथ ज़रूर इंडियन पापड़ बनाती हूँ। और बस हम लोग यहाँ पर अब खाना खाएंगे और खाना खाने के बाद मेरी इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं अपना किचन पूरा क्लीन करूँ और इतने ज़्यादा कोई बर्तन हो गए थे ना, इतने ज़्यादा, क्योंकि मैंने टाइम ही नहीं दिया था किचन को, मैं अपने कामों में ही लगी हुई थी, सारे सारे काम मैं एक साथ ही कर रही थी। मैंने सोचा था एकदम ही कर लेती हूँ ताकि टेंशन फ्री हो जाऊँगी। तो बस इसी वजह से इतना ज़्यादा कोई टाइम हो गया था ना। और मैं आपको दिखा रही थी कि दाल चावल जिसको खाने आ जाओ, किस किस के मुंह में पानी आ गया। और दाल चावल अच्छे लगते हैं क्योंकि दोपहर में ब्रोस्ट खा लिया था मैंने, चलो अभी सिंपल से दाल चावल बना लेती हूँ। और मैं इतना ज़्यादा कोई थक गई थी ना, टाइम देखे मेरे को यहाँ पर पौने एक होने वाले थे और मुझे इतना ज़्यादा टाइम हो गया था क्लीनिंग करते हुए। अभी भी किचन बाकी था तो मैंने बोला चलो भाई किचन को पहले अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ और उसके बाद ही मैं अपने लिए कुछ चाय बना लूँगी। पर चाय का मूड नहीं था क्योंकि मेरे डस्ट एलर्जी हो गई थी, मेरे नज़ला हो गया था, तो मैंने सूप बना लिया था फिर जल्दी से कि मैं उससे फ़ौरन से ठीक हो जाती है, तो इसीलिए बस मैंने चाय नहीं पी थी, मैंने सूप पी लिया था। और सूप पी के जो मैं सोई थी उसके बाद मैं सुबह ही उठी थी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।